हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी आम का हींग वाला अचार। ये अचार बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनकर रेडी हो जाता है। इसको बनाने के लिए हमें सिर्फ लाल मिर्च, नमक, तेल और हींग की ही ज़रूरत होती है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो चलिए जल्दी से इसको बनाना शुरू करते हैं, लेकिन हाँ, इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आम का हींग वाला अचार बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक किलो कच्चे आम लिए हैं। सबसे पहले मैं इनको अच्छी तरह से धो लूंगी और इनके ऊपर की डंठल काटने के बाद इनको छील लूंगी। देखिए फ्रेंड्स, सारे आम मैंने अच्छी तरह से छील लिए हैं। अब मैं इनको कट कर लूंगी। आम को काटते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जब हम इसको काटेंगे तो इसकी जो स्लाइस काटनी है वो बहुत ज़्यादा मोटी ना हो। हमको सिर्फ इसको पतला पतला परतों के रूप में काटना है। देखिए एक स्लाइस मैं आपको इसकी दिखाती हूँ, इतना ही पतला इसको रखना है फ्रेंड्स। जल्दी से मैं इसको कट कर लूँगी। आम हमारा अच्छे से कट चुका है। अब इन आम को मैं एक जार में ऐड कर लूँगी। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा जार एकदम साफ़ सुथरा धुला हुआ होना चाहिए, या फिर आप नया जार ले सकते हैं, जैसे भी आपको सूटेबल हो। यहाँ पर मैंने दो से ढाई चम्मच नमक इसमें ऐड कर दिया है। अब इस जार को बंद कर दूंगी और अच्छे से नमक और आम को मिलाएंगे। आम और नमक अच्छे से मिक्स हो जाए इसके लिए मैंने इसको अच्छी तरह से शेक किया है फ्रेंड्स। अब दो दिन के लिए मैं इसको ऐसे ही रख दूंगी। बीच बीच में इसको ज़रूर मिक्स करना है इसी तरीके से। दो दिन हो चुके हैं फ्रेंड्स, तो चलिए चेक करते हैं आम को। अब इस आम को मैं छान लूँगी और जो इसका पानी निकलेगा उसको अलग एक बॉटल में करके हम रख लेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि यदि हमारा अचार बाद में थोड़ा सा रूखा रूखा होता है तो हम ये पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद लगभग चार से पाँच घंटे की धूप हमें इस आम को दिखानी है। इसके लिए यहाँ पर मैंने एक ट्रे ली है और उसमें कुछ टिश्यू पेपर्स मैंने बिछा लिए हैं। आप चाहे तो कॉटन का कपड़ा भी इसमें बिछा सकते हैं। कागज़ से क्या है कि पानी जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर टिश्यू पेपर का यूज़ किया है। इन टिश्यू पेपर के ऊपर मैं आम को अच्छे से फैला दूंगी और धूप में इसको सुखाएंगे। आज मौसम बहुत अच्छा है, बाहर बहुत अच्छी धूप निकली है। कई बार ऐसा होता है कि धूप नहीं होती है तो आप इसे पंखे में भी सुखा सकते हैं, लेकिन थोड़ा टाइम ज़्यादा दीजिएगा। जब तक हमारा अचार धूप सेकता है तब तक हम चलिए आगे के स्टेप की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ सूखी लाल मिर्च भी ली है, इनको मैंने अच्छे से धूप में सुखा लिया था फ्रेंड्स, और इनका नाम है कुंटूर की मिर्ची। ये केरला से आती है फ्रेंड्स और इनका टेस्ट और कलर बहुत ही अच्छा होता है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है हींग। यहाँ पर मैंने एम डी एच का हींग यूज़ किया है क्योंकि इसका एरोमा बहुत ही अच्छा होता है और इस अचार के लिए बेस्ट हींग मैं मानती हूँ। उसके बाद थोड़ा सा काला नमक मैंने यहाँ पर ले लिया है और थोड़ी सी मैंने हल्दी ली है। हल्दी का इस्तेमाल सिर्फ हम कलर के लिए ही करेंगे, बहुत ज़्यादा हल्दी इसमें ऐड नहीं करनी है। जो ये सूखी मिर्च मैंने ली थी इनको मैं दरदरा पीस लूँगी। यहाँ पर मिर्च मैं दो तरीके से यूज़ करूँगी, एक थोड़ा सा दरदरी पीसी हुई और एक बारीक पीसी हुई। दरदरी पीसने से क्या होता है कि इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया हो जाता है। देखिए इस तरीके से मैंने इसको इतना दरदरा पीसा है और बारीक जो मिर्च है वो इस तरीके से है।
मसाले तो सब रेडी हो चुके हैं, एक और ज़रूरी चीज़ है वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर मैंने गुनगुना सरसों का तेल भी लिया है, जो हम बहुत ही थोड़ा सा इस अचार में यूज़ करेंगे। चार से पाँच घंटे की धूप इस आम को लग चुकी है और ये बिल्कुल परफेक्ट फॉर्म में आ चुका है, जो अचार डालने के लिए होती है। यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा बाउल लिया है और इसमें मैं सूखा हुआ आम ऐड कर दूंगी। हमें बर्तन इतना बड़ा लेना है जिसमें हम आम को अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर सकें। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी डेढ़ चम्मच काला नमक, आधा चम्मच हल्दी। हल्दी हमें बहुत कम यूज़ करनी है फ्रेंड्स। दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पर एक चम्मच भर के मैंने कुटी हुई लाल मिर्च भी ऐड की है। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक से सवा चम्मच हींग भी इसमें ऐड कर दिया था। हींग हमें बहुत ज़्यादा इसमें नहीं डालना है क्योंकि ये बहुत ही एरोमेटिक हींग है, तो इतना हींग काफ़ी रहेगा इतने अचार के लिए। उसके बाद मैंने यहाँ पर ढाई चम्मच सरसों का तेल भी ऐड किया है। इन सबको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसको मिक्स करने के बाद मैं वापस से जार में ऐड कर दूंगी फ्रेंड्स। इसके बाद तीन से चार दिन तक की धूप इसको ज़रूर दिखानी है फ्रेंड्स। भले ही आप इसको पंद्रह से बीस मिनट की ही धूप दिखाएं, लेकिन आप इसको धूप में ज़रूर रखिएगा। एक हफ्ते के अंदर ये अचार खाने लायक हो जाता है फ्रेंड्स। आप इस अचार को रोटी, पराठा, दाल चावल किसी के भी साथ एंजॉय कीजिए। ये आपके खाने के टेस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। आप इस Recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। और कैसा बना आपका आम का हींग वाला अचार, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताना मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, हमारा अचार तो रेडी हो चुका है, अब आप इसको ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको मेरी ये Recipe पसंद आई तो please do like, share and subscribe my channel. तो फ्रेंड्स, मिलते हैं जल्दी से एक अगली मज़ेदार Recipe के साथ। तब तक एंजॉय।